हेलो फ्रेंज मैं हूँ संचिता और आज हम सीखेंगे एक नया राग जिसका नाम है राग केदार राग केदार में दोनों निशाद लगते हैं और दोनों मध्यम का प्रयोग होता है कब कौन सा मध्यम लगेगा कौन सा निशाद लगेगा यह हम आगे जानेंगे पहले हम आपका वाली तक बनी हुई है आईए सुने कुछ गीत जो इस राग पर आधारत है दर्शन दो घन शाम नात मोरी अखियां प्यासी रे हम को मन की शक्ति देना मन विजय करें दूसरों की जैसे पहले खुद को जय करें हम को मन की शक्ति देना उठाए जा उनके सितम और जीए जा यूही मुस्कुराए जा आसू पिये जहा उठाए जा उनके सितम आपकी आँखों में कुछ महके हुए से राज है आपकी आँखों में कुछ महके हुए से राज है पल दो पल का साथ हमारा पल दो पल के याराने है इस मन्जिल पर मिलने वाले उस मन्जिल पर हो जाने है पल दो पल का साथ हमारा पल दो पल के याराने है आईए देखें राग केदार का राग परीचे थाठ है कल्यान यानि मतीवर तो होना ही है कल्यान थाठ में मतीवर होता है लिकिन इस राग में दोनों ही म का प्रयोग हुआ है मतीवर और शुद म दोनों ही लगे है नी कोमल और नी शुद का भी प्रयोग है जाती है औरव शाडव यानि आरोह में पांच स्वर लगेंगे और अवरोह में छे स्वर लगेंगे वादी है म समवादी है सा किसी भी राग का अगर वादी स्वर म है तो तानपुरा सा म सा पर ही ट्यून होगा समय है रात्री का प्रथम प्रहर यानी शाम को इस राग को गाने से सबसे मधूर प्रतित होगा ये राग गवर्जित है लेकिन कण स्वर के रूप में लग सकता है आईए देखें राग के दार का आरोह, अवरोह और पकड पकड से हम किसी भी राग को पहचान सकते हैं क्योंकि पकड में सभी राग के मुख्य स्वर समूहू दिखाई देते हैं आरोह, पहले बेस नोट लगाएंगे साम, साम पा, धानी सा एक और तरीका है आरोह का अगर आप थोड़ा सा उसमें कोमलनी भी दिखाना चाहते हैं सामापा, धामापा, नीधापा, सा अबरोह सानी धाप, मापधनी धाप, मापधप मरे सा आप देखें रे बोलने का तरीका अलग है और यही है पहचान राकेदार की माइरे सा अब हमें कैसे पता लगेगा कि कब कोमलनी लगाना है और कब शुदनी लगाना है आप स्वर्समू भी देख सकते हैं कि जब यह स्वर्समू है तब कोमलनी का प्रयोग है ऐसे ही कब लगेगा शुदमा और कब लगेगा तीव्रमा उसमें भी स्वर्समू चेक कर लिजे कि कुछ ऐसे स्वर्समू है जहां पे तीव्रमा ही लगता है मापधाप मारे सा मापधा नीधापा इन दोनों जगों पे तीवर्म का प्रयोग हुआ है तो आईए अब देखते हैं राक केदार का छोटा ख्याल या बंदिश जो की शुरू है नौ मात्रा से स्थाई भी नौ मात्रा से शुरू है और अंत्रा भी नौ मात्रा से शुरू है बंदिश तीन ताल पर जिसमें सोला मात्रा होती है तीन ताल के बोल है धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा धा तिन तिन ता ता धिन धिन धा अब नौ मात्रा कैसे होगी यानि धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा हो गए एट नाइन्थ मात्रा से इस के स्थाई और अंत्रा बंदिश की दोनों शुरू है तो आपको देखना है तब ले पे जब बच जाएगा धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा यहां से शुरू करना है धा धिन धिन धा धा धिन धिन धा राम नाम रस पीजे मनुवा तजकु संग सत संग बैठनित तजकु संग सत संग बैठनित हरी चरचा सुन लीजे मनुवा राम नाम रस पीजे मनुवा काम क्रोध मद लोभ मोह को बाहाचित से दीजे मीरा के प्रभु गिरिधर नागर ताही के रंग में बीजे मनुवा राम नाम रस पीजे मनुवा राम नाम रस सा धबसा सारे सामरे साराम नाम रस पां राम नाम रस रेरेसा निसमा मापा धमा पमारेसा राम नाम रस राम नाम रस सामापा मापधनीधापा मपधप मरे सा मरस राम ना मरस सा मपधप माप मपधप मापध निसा सारी निसाधा माप मपधध निदाप मापधप माप सा पा मारे सा निसा रे सा राम ना मरस राम ना मरस पी जय मनुवा काम गोध मध सा राम निसा राम ना मरस काम को राम ना माप निसा राम ना मरस काम क्रोध मद, सारे सा मरे सा, मरे सा, सारे सा, सारे सा, मापा, मापा, पादमा, काम ग्रोध मद लोभ मोह को बाचित से दी मेरा के प्रभु गिरधर नागर काही के रंग में पीजे मनुवा राम नाम रस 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 नाम रस राम नाम रस, सासमा मपपधप मपधप ममरेसा, राम नाम रस, राम नाम रस, मपधप निधप मपधप ममरेसा, निसा, राम नाम रस, राम नाम रस, राम नाम रस, राम नाम रस, मपदनिसा निदसाप ऐर मपदब ममरसा राम नाम रस निरसा निदसाप है राम नाम रस्या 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 राम रस्या राम नाम रस्या राम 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 रस्या रम नाम रस सास म मपपधप मपदणी दप अलोग मपदनी सामी दप मा पदणी साय्षा नाम रस आप थोड़ी स्वीट बढाते हैं राम नाम रस सासा माप पदाप माप दाप मामरिसा राम नाम रस सासा दाप माप दाप मामरिसा निसा राम नाम रस सासा माप दाप माप दाप माप दाप मामरिसा राम नाम रस पीजे मनुवा बेकस पे करम कीजिए सरकार मदीना बेकस पे करम कीजिए आशा करती हो आपको राक केदार की बेसिक नॉलिज हो गई और उस पे बेस जो भी फिल्म सॉंग्स है वो सभी पसंद आए अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताईएगा इसी तरह हम मिलते रहेंगे और नए नए राग सीखते रहेंगे थैंकियो सो मच फॉर बींग यह मैं हूं संचिता नमस्ते